नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सभी खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं आपकी अपनी कहानी दोस्त आपके लिए आज एक नई कहानी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है मैं भी सवारूँगी। आज रात टीवी देखने के बाद मैं अपने कमरे में सोने गई। मैं बिस्तर पर लेटी ही थी कि फिर से भन भन की आवाज़ें आने लगीं। पिछली कुछ रातों से मैंने ये आवाज़ें सुनी तो थीं, पर कभी ध्यान नहीं दिया। लेकिन आज तो ये परेशान ही करने लगी हैं। एक दो बार करवट बदलकर मैंने सोने की कोशिश की, लेकिन सो न सकी। मैंने ध्यान से सुना, अनुमान लगाने की कोशिश की कि ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं, पर अंदाज़ा लगाने में असफल रही। मैं बिस्तर से उठी और दबे पाँव अपने कमरे के बाहर निकल आई। फिर भन भन करती आवाज़ों को सुनने की कोशिश करने लगी। अभी आवाज़ें स्पष्ट थीं। ये तो घर की बैठक से आ रही है। कोई बात कर रहा है क्या वहाँ? मैं फुसफुसाई। फिर धीरे से बैठक के दरवाजे पर जाकर खड़ी हो गई। पर वहाँ तो कोई आवाज़ नहीं थी। मैं चौंक पड़ी, फिर थोड़ा घबराई भी। अभी तो आवाज़ें यहीं से आती लग रही थीं, लेकिन यहाँ तो कोई भी नहीं है। अब मेरे लिए यह समझना मुश्किल था कि कानाफूसी कौन कर रहा था। हो सकता है उसने मेरी पदचाप या आने की आहट महसूस कर ली हो। ऐसा सोचते हुए मुझे एक आइडिया आया। मैं चुपचाप बैठक से बाहर निकल आई और दरवाजे के पीछे छिपकर खड़ी हो गई। मुझे हर हाल में पता लगाना था कि रात को कौन बातें करता रहता है। दरवाजे के पीछे खड़े हुए अभी बीस मिनट ही बीते थे कि बैठक खाने में एक फुसफुसाहट तैर गई। आ जाओ भाइयों और बहनों, लगता है शेरीन और उसके मम्मी पापा सो गए हैं। आवाज़ थोड़ी अजीब सी थी, पतली और लड़खड़ाती हुई, जैसे किसी किताब के पन्ने फड़फड़ा रहे हों। मैं चुपचाप दम साधे खड़ी रही। कुछ क्षण के बाद मैंने पर्दे के कोने से झांका। बैठक के बीचों बीच एक सेंटर टेबल पर किताबों का एक गोल घेरा नज़र आया। उसके बीच एक किताब खड़ी होकर कुछ बोल रही थी, जैसे कोई मीटिंग चल रही हो। मैंने गौर से देखने की कोशिश की। वह एक मोटी सी किताब थी। इस किताब को तो मैं जानती हूँ, शायद मैंने याद करने की कोशिश की और अचानक से उछल पड़ी। ये तो मेरी डिक्शनरी है, इसका तो मैं कम ही इस्तेमाल कर पाती हूँ। मीटिंग शुरू हो चुकी थी। बीचों बीच बैठा डिक्शनरी सभी से कुछ बोल रहा था। अरे रिमझिम बहन, तुम तो पहचान में ही नहीं आ रही। हाँ भाई, तुम्हें तो इस घर में संभाल कर रखा जाता है ना, मेरी तो कोई इज़्ज़त ही नहीं है। कब उठाया, कैसे उठाया, कहाँ फेंक दिया। कहते कहते रिमझिम पाठ्य पुस्तक का गला रूंध गया। फिर उसने अपनी बात बदलते हुए कहा, मेरी छोड़ो, अब इस मेरी गोल्ड को तो देखो, इसका तो आधा हिस्सा ही गायब है। इतना सुनना था कि सारी कॉपियाँ उछल उछल कर चिल्लाने लगी। हमें भी फाड़ फाड़ कर शेरीन ने कमज़ोर कर दिया है, इतना कि कोई हमें पहचान ही नहीं सकता। हमारे कवर तो कब के कूड़ेदान में जा चुके हैं। रिमझिम और कॉपियों की बात सुनकर मैरी गोल्ड सुबकने लगी। खोजे आसपास अपनी जगह से उठकर मैरी गोल्ड के पास आई, उसे चुप कराने की कोशिश की। फिर वह बाकी किताबों के सामने आकर खड़ी हो गई। सिर्फ़ मीटिंग करने से या आपस की बातचीत से ऐसा कुछ नहीं होगा, हम सबको आवाज़ उठानी होगी। क्या समझती है खुद को ये शेरीन? हमारा ये हाल कर दिया है कि बस अब कबाड़ ही बन चुके हैं हम। हाँ हाँ, हम सबको मिलकर कोई उपाय सोचना चाहिए। कॉपियाँ फिर एक स्वर में उछलती हुई बोली। तभी एक कोने में बैठी चुप्पी डायरी तपाक से बोली, क्यों ना हम सब मिलकर गायब हो जाएँ? अभी तो शेरीन के एग्ज़ाम भी आने वाले हैं। हमारे गायब होने से ना तो वह पढ़ पाएगी और ना ही पास होगी। इस बार कॉपियों के साथ अन्य किताबें भी उछल उछल कर चिल्लाने लगीं। बिल्कुल सही, हमें तुम्हारी बात मंजूर है, चलो गायब हो जाते हैं, इस शेरीन को मज़ा चखाते हैं। इतना सुनना था कि किताबें, कॉपियाँ, डायरी, यहाँ तक कि डिक्शनरी भी एक एक करके गायब होने लगे। ऐसा मत करो, प्लीज़ ऐसा मत करो, ऐसा कहते हुए शेरीन दरवाजे के पीछे से निकलकर सेंटर टेबल की तरफ़ दौड़ी। पर यह क्या, उसका पैर फर्श पर बिछे कालीन में उलझ गया। वह उठना चाहती थी, पर उसके पांव ऐसे जकड़ गए थे कि वह उन्हें हिला भी नहीं पा रही थी। मुझे माफ कर दो, प्लीज़ ऐसा मत करो, हाथ पांव मारती शेरीन चिल्ला रही थी। उसकी आँखों में आँसू छलक आए थे।
ऐसा कहते कहते शेरीन की आँख खुल गई। वह बिस्तर से उठ बैठी। वह पसीना पसीना हो रही थी। तो क्या मैं सपना देख रही थी? कितना भयानक था सब कुछ, वह बुदबुदाई। शेरीन ने फ़ौरन किताबों की तरफ़ नज़र दौड़ाई। सभी अपनी जगह पर ही रखी थीं। कुछ सोच वह बिस्तर से उतर गई। फिर उसने स्टडी टेबल की ड्रॉवर से सेलोटेप और कवर रोल निकाला और चल पड़ी अपनी किताबों और कॉपियों को संवारने। तो कैसी लगी आपको शेरीन की यह पहल? अब मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।